दोस्तों आज की इस वीडियो में हम देखेंगे Microsoft Account कैसे हम क्रिएट कर सकते हैं विद इन फाइव मिनट्स। तो सबसे पहले आपके मोबाइल से फिर कंप्यूटर से कोई भी ब्राउज़र ओपन कीजिए और सिंपली सर्च करना है microsoft डॉट कॉम। और यहाँ पे microsoft का जो ऑफिशियल वेबसाइट है इसके ऊपर आ चुका हूँ। और यहाँ पे आने के बाद सिंपली जाना है साइन इन में, और साइन इन में क्लिक करने के बाद कुछ इस तरह इंटरफेस आएगा। यहाँ पे आप देख सकते हैं अगर आपके पास ऑलरेडी Microsoft Account है तो यहाँ पे मेल आईडी, फ़ोन नंबर या फिर स्काइप अकाउंट डाल के लॉगिन कर सकते हैं। अगर आपके पास कोई भी अकाउंट नहीं है, अगर आप चाहते हैं न्यू अकाउंट क्रिएट करने के लिए तो सिंपली करना है नीचे की तरफ नो अकाउंट के साइड में आपको मिल जाएगा क्रिएट वन, और क्रिएट वन में क्लिक करने के बाद कुछ इस तरह इंटरफेस आएगा। यहाँ पे आप देख सकते हैं अगर आपके पास कोई मेल आईडी है तो यहाँ पे मेल आईडी डाल के क्रिएट कर सकते हैं, नहीं तो आपके मोबाइल नंबर डाल के भी कर सकते हैं। तो यहाँ पे मोबाइल नंबर डाल के हम करेंगे use a phone number instead. यहाँ पे क्लिक करने के बाद सिंपली आपका जो भी मोबाइल नंबर है डालना है, तो मैं डाल देता हूँ मेरा मोबाइल नंबर। और यहाँ पे मोबाइल नंबर डालने के बाद सिंपली आपको करना है नेक्स्ट, और नेक्स्ट करने के बाद आप देख सकते हैं create a password, enter the password you would like to use with your account. तो यहाँ पे आपके हिसाब से एक पासवर्ड सेट करना है, तो मैं पासवर्ड सेट कर देता हूँ। और पासवर्ड सेट करने के बाद सिंपली करना है नेक्स्ट, और नेक्स्ट करने के बाद आप देख सकते हैं व्हाट्स योर नेम, तो यहाँ पे आपका फर्स्ट नेम और लास्ट नेम डालना है। तो मैं डाल देता हूँ यहाँ पे मेरा first name and last name, आपका जो भी यहाँ पे नेम होगा डाल दीजिए। एंड डालने के बाद यहाँ पे आपको करना है नेक्स्ट, और नेक्स्ट करने के बाद आप देख सकते हैं व्हाट्स योर बर्थ डेट, तो यहाँ पे आपका जो भी बर्थ डेट है डालना है, तो मैं डाल देता हूँ यहाँ पे बर्थ डेट। और बर्थ डेट डालने के बाद सिंपली करना है नेक्स्ट, और नेक्स्ट करने के बाद आप देख सकते हैं वेरीफाई फ़ोन नंबर, और यहाँ पे आप देख सकते हैं we just sent a code your number. तो यहाँ पे आपके मोबाइल नंबर पर एक कोड रिसीव होगा, तो मुझे यहाँ पे कोड अभी तक रिसीव नहीं हुआ, तो थोड़ा टाइम लगेगा, मैं वेट कर लेता हूँ। जब मेरे पास कोड रिसीव हो जाएगा यहाँ पे कोड डाल के सिंपली करना है नेक्स्ट, और कोड डाल के नेक्स्ट करने के बाद कुछ इस तरह इंटरफेस आपके सामने आएगा। यहाँ पे आप देख सकते हैं please solve the puzzle so we know you are not a robot. तो यहाँ पे सिंपली करेंगे नेक्स्ट, और नेक्स्ट करने के बाद आप देख सकते हैं पिक द माउस, तो यहाँ पे आपको सिलेक्ट करना है। यहाँ पे जो भी आपका पजल दिखाएगा आपके हिसाब से यहाँ पे आपको सॉल्व करना है। और यहाँ पे आप देख सकते हैं पजल सॉल्व होने के बाद कुछ इस तरह टिक मार्क आ जाएगा आपके सामने। और यहाँ पे आप देख सकते हैं स्टे साइन इन, यहाँ पे करेंगे येस, और हमारा जो Microsoft Account है लॉगिन हो जाएगा। यहाँ पे आप देख सकते हैं रोहित यहाँ पे अकाउंट क्रिएट हो चुका है और यहाँ पे लॉगिन भी हो चुका है। यहाँ पे साइन आउट कर सकते हैं या फिर यहाँ पे माई अकाउंट में जाके, माई Microsoft Account में जाके डिटेल्स आपका जो भी प्रोफाइल है देख सकते हैं। दोस्तों आपको दिखा दिया आप किस तरीके से Microsoft Account बहुत ही इजीली क्रिएट कर सकते हैं ईमेल आईडी यूज करके या फिर मोबाइल नंबर यूज करके। वीडियो पसंद आए तो लाइक कीजिए, शेयर कीजिए और चैनल पर पहली बार आए तो प्लीज सब्सक्राइब करके बेल आइकन को जरूर प्रेस कीजिए। मिलता हूं आपसे नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए धन्यवाद।